नमस्कार दोस्तों, आज हम इस video में बात करने जा रहे हैं dhan ki kheti के बारे में step by step आप लोगों को बताने जा रहे हैं। जैसे कि धान की nursery कैसे तैयारी किया जाता है, भूमि को कैसे तैयारी किया जाता है, उसके अलावा उन्नत किस्म यानी वैरायटी क्या क्या होना चाहिए, बीजों को उपचार करके लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, फिर लगाते हैं तो क्या क्या फ़ायदा मिलता है, बीज का मात्रा होना कितना होना चाहिए एक एकड़ के लिए, उसके अलावा बुआई का विधि और प्लांट टू प्लांट हम लोगों को कितना डिस्टेंस रखना चाहिए, खाद की मात्रा कौन सी खाद कब देना चाहिए और कितने मात्रा में देना चाहिए। उसके अलावा सिंचाई के बारे में बात करेंगे, धान की फसल में लगने वाला कीट क्या क्या लगता है, बीमारी क्या क्या आता है और उसको हम लोग लगने से पहले ही कैसे कंट्रोल करेंगे। उसके अलावा खरपतवारों को कैसे नियंत्रण करेंगे, dhan ki kheti से क्या क्या और कितना मात्रा में कमाई होता है, तो पूरी डिटेल्स में आज हम इस video में क्लियर कर देंगे। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि dhan ki kheti के लिए अनुकूल समय यानी सटीक समय क्या होता है। तो nursery के लिए जून जुलाई आप लोगों का सटीक समय माना जाता है। और रोपाई की अगर बात की जाए तो जैसे जुलाई के लास्ट वीक हो जाता है तो रोपाई कर देने चाहिए nursery से। अब बात आती है कि dhan ki kheti के लिए nursery को हम लोग कैसे तैयार कर रहे हैं। तो पंद्रह से बीस दिन पहले देसी हल या ट्रैक्टर से एक से दो बार जुताई कर लेना चाहिए। जिस दिन सीड सोइंग करेंगे nursery के लिए उस दिन पहले खुरपी या हाथ से खरपतवारों को साफ कर लेना चाहिए। उसके बाद ही बीजों को डाल देना चाहिए और उसके पहले बीज उपचार करना बहुत ही ज़रूरी है। तो बीज उपचार के लिए आप लोगों को दो ग्राम मेनकोजेब प्लस कार्बनडाजाइम जो कि बाज़ार में यू पी एल कंपनी का साफ नाम पे मिलता है, तो उसको ले लेना चाहिए और एक के जी सीड उसके साथ अच्छे से मिला के आप लोगों को बीजों को उपचार करके ही तभी आप लोगों को सीड को डालना चाहिए। उसके बाद खाद के रूप में डी ए पी डाल देना चाहिए। जब आप लोग nursery तैयार कर रहे हैं उस टाइम में तो काफ़ी डी ए पी का महत्व रहता है, क्योंकि डी ए पी शुरुआती में पौधे को ग्रोथ ले आने में काफ़ी अच्छा मदद करता है। उसके बाद गोबर की खाद ऊपर ऊपर थोड़ा डाल देना चाहिए, फिर उसके ऊपर हल्की हल्की मिट्टी ऊपर ऊपर डाल देना चाहिए, तभी आप लोगों का कुछ दिन बाद अच्छा देखने को मिलेगा कि जो nursery है वो अच्छी से तैयार हो जाएगा। उसके बाद अगर जैसे कीड़ा मकोड़ा आप लोगों को देखने को मिल रहा है या फिर बीमारी देखने को मिल रहा है nursery में, तो आप लोगों को जो दवा लेना है इमिडाक्लोप्रिड इंसेक्टिसाइड के रूप में जैसे कि सत्तर परसेंट डब्ल्यू जी को लेना है और फंगिसाइड के रूप में जैसे मेटालेक्सी मैनकोजेब को लेना है और दोनों को मिक्स करके आराम से छिड़काव कर देने से nursery आप लोगों का एकदम तैयार हो जाता है। तो nursery तैयार करने से पहले किस्म के चुनाव बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो धान की खेत में कई प्रकार की वैरायटी पाया जाता है। तो हम यहाँ पर पांच हाइब्रिड वैरायटी का नाम बता रहे हैं। हमारे इधर जो चलता है, आप लोगों को उधर जो भी चलता है उसी को आप लोग लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि एराई चौंसठ चौवालीस गोल्ड आता है और कावेरी चार सौ अड़सठ आता है, उसके अलावा पाइनर सतासी पी इकतीस आता है, उसके अलावा एडवांटा का जो पी ए आठ सौ सैंतीस नाम पे एक आता है, उसके अलावा सिंजेंटा का एन के बावन इकतीस नाम पे आता है। तो ये जो पांच वैरायटी है ये हमारे इधर चलता है, आप लोगों को उधर जो चलता है उसी को आप लोग लगा सकते हैं। अब बात आती है धान की ट्रांसप्लांटिंग के लिए खेत को हम लोग कैसे तैयार करें। तो धान की फसल के खेत में लगाने से पहले खेत की अच्छी तरह से गहरी जुताई कर लेना चाहिए और उस समय चालीस क्विंटल गोबर की खाद एक एकड़ के लिए डाल के फिर से जुताई कर देना चाहिए, जिससे पुरानी फसल के अवशेष निकल जाए। इसके बाद खेत में पानी लगा देना चाहिए। खेत में पानी को लगाने के बाद उसे कुछ दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दे। इसके बाद खेत फिर से जुताई करें, फिर अच्छी तरीके से मेड़बंदी दे देना चाहिए, जिससे खेत में बारिश का पानी अधिक समय तक जमा रहे। अब बात आती है खेत की रोपाई के टाइम हम लोग बेसल डोज में क्या क्या खाद डालना चाहिए और कितने मात्रा में डाल देना चाहिए ताकि पौधे का शुरुआती में बढ़वार अच्छी है और अच्छी तरीके से ग्रोथ करें। तो उसके टाइम जैसे कि बेसल डोज में हम लोग डी ए पी को लेना है चालीस से पैंतालीस के जी पर एकड़ में और यूरिया यानी नाइट्रोजन को लेना है पैंतीस से चालीस के जी पर एकड़ के साथ, दोनों को मिक्स करके खेत में डाल देना चाहिए। उसके बाद ही आप लोगों को रोपाई कर लेना चाहिए। बात कर लेते हैं पौधे से पौधे का दूरी के ऊपर। तो जैसे कि धान की रोपाई अगर पंद्रह से बीस सेंटीमीटर तक दूरी रखते हैं तो काफ़ी अच्छा होता है और गहराई जो है वो तीन सेंटीमीटर तक ले जाना चाहिए, तभी आपका फसल अच्छा आ सकेगा। अब बात आती है धान की खेत में सिंचाई के ऊपर। तो धान की फसल में सिंचाई की अधिक आवश्यकता होती है, इसीलिए खेत में बीजों को रोपाई के तुरंत इसकी पहली सिंचाई कर देना चाहिए। धान की फसल को रोपाई के एक हफ्ता तक पौधे को कल्ले फूटने तक दाने भरते समय तक खेत में पानी की पूर्ति नियमित से रूप से होना चाहिए और इसके लिए बांध बनाकर उसमें पानी भर देना चाहिए, जिससे कि पानी खेत में बना रहे और पौधे ठीक ठाक से ग्रोथ ले सके। अब बात आती है धान की खेत में सबसे जो बड़ी समस्या आता है वो होता है खरपतवार नियंत्रण। तो खरपतवार नियंत्रण के लिए काफ़ी सारे दवा भी आता है और हमारे इधर जैसे कि धान की खरपतवार के लिए लेबर लोगों को लगा देते हैं दो सौ ढाई सौ रुपया करके एक एक लेबर को, तो उसमें काफ़ी सारा ज़्यादा खर्चा हो जाता है। तो आप लोग जैसे धान की रोपाई कर रहे हैं तो उससे पहले जैसे खाद डाल रहे हैं तो उस समय आप लोग उस खाद के साथ जैसे यूरिया डी ए पी जो भी डालते हैं उसके साथ अगर इस दवा को मिला के अगर डाल देते हैं तो खरपतवार देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो दवा है बाज़ार में इरोज गोल्ड नाम पे अवेलेबल मिल जाता है और इसमें जो टेक्निकल मिलता है प्रेटिलाक्लोर थर्टी परसेंट, उसके साथ साथ पायरोजोसल्फ्यूरोन इथाइल जीरो पॉइंट पचहत्तर परसेंट जो कि डब्ल्यू जी फॉर्म पे अवेलेबल मिलता है। तो इसको आप लोगों को आठ सौ ग्राम पर एकड़ लेना है और जैसे यूरिया डी ए पी दस छब्बीस उसके साथ मिला के भी डाल सकते हैं या फिर अगर चाहे तो आप रेत के साथ भी मिला के डाल सकते हैं। लेकिन रोपाई से तीन से चार दिन से पहले अंदर ही डाल देना चाहिए। अब ये ध्यान रखना चाहिए कि जब डाल रहे हैं तो उस समय खेत में थोड़ा पानी होना ज़रूरी है और वो पानी आप लोगों का दो से तीन दिन तक रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि खेत में पानी बह के चला गया तो अच्छा रिजल्ट देखने को आप लोगों को नहीं मिलेगा। तो इसको अगर आप लोग डालते हैं तो खरपतवार के लिए आप लोगों का दिक्कत ख़त्म हो जाता है। अब धान की खेत में जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है वो होता है फर्टिलाइज़र यूज, यानी खाद डालने का शेड्यूल या फिर खाद डालने का मात्रा और कौन सी खाद कितने मात्रा में कब डालना चाहिए, तो उसके बारे में अब डिटेल्स में जान लेना चाहिए। तो सबसे पहले जब धान की रोपाई दस से पंद्रह दिन हो जाता है तो उस टाइम पे आप लोगों को यूरिया लेना है चालीस के जी और एम ओ पी यानी म्यूरेट ऑफ पोटाश पच्चीस के जी और उसके साथ जिंक सल्फेट पाँच से सात के जी मिलाकर डाल देना चाहिए। अब बात आती है सेकेंड डोज यानी पच्चीस से तीस दिन के अंदर। अब उस टाइम पे आप लोगों को यूरिया लेना है तीस के जी और माइक्रो न्यूट्रिएंट किसी भी कंपनी का पाँच के जी लेना है। और उसके साथ साथ अगर आप ज़्यादा थोड़ा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप लोग बाज़ार में काफ़ी सारा एमिनो और सीवीड का फ्लूविक का कॉम्बिनेशन का फर्टिलाइज़र मिलता है, उसको आप लोगों को आठ से दस के जी मिक्स करके तीनों को, यानी अगर यूरिया तीस के जी, माइक्रोन्यूट्रिएंट पाँच के जी और आठ से दस के जी एमिनो और फ्लूविक वाला जो खाद है उसको तीनों को मिला के पच्चीस से तीस दिन के अंदर डाल देना चाहिए। अब बात आती है तीन नंबर खाद, यानी पैंतीस से चालीस दिन के अंदर तीन नंबर खाद दे देना चाहिए, जैसे कि यूरिया चालीस के जी और बेंटोनाइट सल्फर को पाँच के जी मिला के डाल देना चाहिए। तो इस स्टेज से और इस हिसाब से अगर आप डालते हैं खाद को तो धान की फसल के लिए काफ़ी बढ़िया हो जाता है। अब बात कर लेते हैं धान की फसल में लगने वाला कीट और बीमारियों के बारे में और उसको हम लोग कैसे कंट्रोल करेंगे लगने से पहले। तो धान में बहुत सारे फंगस और इंसेक्ट का प्रकोप देखने को मिलता है। और फंगस पहले बात कर लेते हैं तो जैसे कि blast, sheath blight, brown spot, false smut, उसके अलावा बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट जो कि B P sorry B L B बोलते हैं, और रस्ट भी लगता है। तो इतने सारे फंगस देखने को मिलता है। उसके अलावा जैसे कि कीट के बारे में अगर बात किया जाए यानी कीड़े के बारे, इंसेक्ट के बारे में, तो लीफ फोल्डर लगता है यानी पत्ता लपेट सुंडी या फिर स्टेम बोरर जो कि तना छेदक वाला सुंडी होता है। उसके अलावा B P H, aphid jassid, Gandhi bug, caterpillar, तो ऐसे बहुत सारे तरह तरीके की कीट देखने को आप लोगों को मिल जाता है। तो इसको लगने से पहले कैसे हम लोग कंट्रोल करेंगे, तो सबसे पहले जब धान की फसल पच्चीस से तीस दिन हो जाएगा तो उस टाइम पे फर्स्ट स्प्रे आप लोगों को लेना है एवांसर ग्लो जो कि एजॉक्सीस्ट्रोबिन और मैनकोजेब का कॉम्बिनेशन मिल जाता है, उसको लेना है छह सौ ग्राम। और कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड पचास परसेंट एस पी को लेना है तीन सौ ग्राम। उसके साथ साथ स्ट्रेप्टोसाइक्लिन जो कि एंटीबायोटिक होता है उसको लेना है छः ग्राम। और तीनों को मिक्स करके डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में आराम से छिड़काव कर देना चाहिए एक एकड़ के लिए। तो ये तो हो गया फर्स्ट स्प्रे। अब बात आती है सेकेंड स्प्रे के ऊपर। तो जैसे ही धान की फसल आप लोगों का पचपन से साठ दिन हो जाता है तो उस टाइम पे कॉपर ऑक्सीक्लोराइड पचास परसेंट जो कि डब्ल्यू पी फॉर्म पे आता है उसको लेना है पाँच सौ ग्राम।
और मेटाप्रो को लेना है सौ ग्राम और उसके साथ साथ बाइफेनथ्रिन टेन परसेंट इसी को लेना है ढाई सौ एम एल और इस तीनों को मिक्स करके डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में मिलाकर पर एकड़ में डाल देना चाहिए। तो इस स्टेज से अगर आप लोग स्प्रे कर देते हैं तो काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल जाता है। ये जो बीमारी है, ये जो इंसेक्ट है, इसको लगने ही नहीं देगा। तो इस तरीके से धान की अच्छी खेती करके किसान भाई अच्छी पैदावार कर सकते हैं, जिससे मंडी में भी बेच सकते हैं या फिर चावल निकल कर भी बेच सकते हैं, जिससे अच्छी कमाई किया जा सकता है। तो ये था dhan ki kheti का स्टेप बाय स्टेप के बारे में पूरी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और अगर कोई सुझाव या सवाल हो तो ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो आप लोगों के पास ले आते रहते हैं।